देखिए हम बात करने जा रहे हैं D'Alembert's Ratio Test. ये Ratio Test भी कहलाता है, केवल Ratio Test. सावधान, बुक्स में और हमारे लिखने में थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर रहेगा, इसलिए सावधान रहिएगा। कैसे D'Alembert's Ratio Test लगता कहाँ, पहले ये समझ लीजिएगा। अगर कोई series पॉजिटिव टर्म्स की है, पहली बात तो प्लस माइनस नहीं चलेगा, माइनस नहीं चलेगा, all the terms should be positive. अगर कोई series पॉजिटिव टर्म्स की है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, उसका nth टर्म निकालेंगे यूएन, और n प्लस वन टर्म निकालेंगे, यूएन प्लस वन निकालेंगे, ठीक है, फिर दोनों का रेशियो निकालेंगे। अगर un plus one upon un is less than one होगा तो ये कन्वर्जेंट होगी। लिमिट, लिमिट लिखेंगे ना, limit un plus one upon un is less than one, तो ये कन्वर्जेंट होगी, ठीक है। और अगर un upon un plus one greater than one होगा तो डाइवर्जेंट होगी। अगर ये इक्वल टू वन हो गया तो लिमिट फेल हो जाती है, वहां पर एक कन्वर्जेंसी या डाइवर्जेंसी को टेस्ट नहीं कर पाती, ठीक है। हमने सावधान फेल, मतलब वहां पे कहेंगे टेस्ट फेल्स। अब हमने बताया क्यों इसको, बड़ा सावधान रहिएगा। देखिए यहाँ उल्टा भी लिखा रहता है, जैसे आपकी बुक में लिखा है इन्होंने इसको पलट दिया है। इन्होंने बुक में लिखा है U N upon U N plus one, ठीक, U N upon U N plus one, तो U N upon U N plus one उल्टा लिखा है लिमिट। तो जब उल्टा लिखा तो उल्टी वैल्यू आएगी, यानी अगर ग्रेटर देन वन होगा तो कन्वर्जेंट होगा, तो उल्टा हो जाएगा ना। हमने U N plus one upon U N लिखा हुआ है तो ग्रेटर देन वन होगा तो कन्वर्जेंट होगा, उल्टा लिख दिया ना आपने, संख्या बल पलट नहीं दी है। लेस देन वन होगा तो डाइवर्जेंट होगा, इक्वल टू वन पे फेल हो जाएगी, लिमिट लिखा ही है, ठीक है। तो ये लिखें या ये लिखें, जैसे हम इससे क्वेश्चन बताएंगे, कुछ टीचर इससे बताएंगे, कुछ इससे बताएंगे। तो जैसे कोई इसको इससे बता रहा है तो आपने कहा <laughs> वाजपेयी तो चूतिया बना रहा था, वो ये बता रहा था, देखो कितना मूर्ख था, वो तो ये बता रहे हैं सर, देखो वो सर वही बता रहे हैं, हमने केवल वैल्यू पलट के लिखी हुई है, ठीक है। तो ये भी लिखा होता है, ये भी लिखा होता है। इसको Ratio Test भी कहते हैं या D'Alembert's Ratio Test कहते हैं। अच्छा, जब ये फेल हो जाती है ये series तो फिर दूसरा टेस्ट लगता है वहां पर, ठीक है, कंपेरिजन टेस्ट। अब देखो एक series में लिख रहा हूं, x upon one into two, one into two है, डॉट नहीं है, plus x square upon two into three, x cube upon three into four, x power four upon four into five up to infinity. ये एक series लिखी हुई है, ठीक है। इसको आप चाहो तो सिग्मा यू एन लिख सकते हो, वो अलग की बात है। अब जरा इसका पहले nth टर्म निकालिए। ज्यादातर केसेस में nth टर्म वो दे देते हैं, जब कुछ टीचर दे देते हैं एग्जाम में कि जैसे बच्चे का दिमाग काहे लगाए, और कुछ होते हैं कि काहे ना दिमाग लगाए, लगाओ दिमाग अपना। तो अब आपको टेस्ट एक तो लिख करके आ सकता है कि बाय D'Alembert टेस्ट, और दूसरे आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि हाँ कौन सा टेस्ट लगाए। तो आपको साफ साफ दिख रहा है इसका एन टर्म निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले इसका यूएन निकालते हैं हम, इसका एन टर्म निकालते हैं, चेक करते हैं। यहाँ x की पावर वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ फोर है, तो nth में क्या होगी, n होगी।
एन होगी। पहले देखो यहाँ वन है, फिर टू है, फिर थ्री है, फिर फोर है, तो एंथ में एन होगी। वन है तो एक ज़्यादा है, टू है फिर एक ज़्यादा है, तो एन है तो एक ज़्यादा है, यू एन की वैल्यू ये आ गई, x power n upon n n plus one, ठीक है। इसके बाद क्या निकालेंगे? अच्छा पहली बात तो पॉजिटिव, पॉजिटिव टर्म है ये, यानी ये Ratio Test यहाँ लग सकता है, क्योंकि पहले कहा गया था टर्म्स पॉजिटिव होने चाहिए, अल्टरनेट प्लस माइनस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा बोले तो नहीं चलेगा। अब हम क्या करेंगे, इसके आगे वाला टर्म निकालते हैं, तो जहां एन है वहां क्या लिख दूं, एन प्लस वन, तो एक्स की पावर एन प्लस वन हो जाएगा, और ये भाई साहब बन जाएंगे एन प्लस वन, और ये बहन जी बन जाएंगे एन प्लस टू, ठीक है। अब क्या करेंगे, U n plus one upon U n निकालते हैं, हम पहले वाला बता रहे हैं जो हमने बताया था। Now U n plus one upon U n निकालते हैं, लिमिट बाद में रखेंगे हम, लिमिट भी लिखे दे रहे हैं। यू एन प्लस वन बोले तो एक्स की power n plus one upon n plus one into n plus two into x की पावर एन और अपान ऊपर आएगा एन एन प्लस वन, और यहाँ लगाना क्या है, लिमिट। लिमिट अपने जहाँ लिमिट लिखा हो मतलब एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी, यहाँ पर इन टर्म ना कोई स्टूडेंट को वहाँ लिखा हो limit x tending to two, बोले जहाँ लिखा हो लिखे limit x tending to infinity, sir ने कहा था, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है। मतलब उसका मतलब क्या निकला ये समझें आप। जैसे एक आदमी की साइकिल खो गई तो वो तालाब में खोज रहा था, बोले तालाब क्यों खोज रहे हो, बोले हमने बचपन में पढ़ा था जिन ढूंढा तिन पाइयाँ गहरे पानी पैठ, तो इसका मतलब हर जगह थोड़ी लागू होता है वो। सावधान, अभी लिमिट हम ऑपरेट नहीं कर रहे हैं। Limit n n plus one upon n plus one n plus two लिखा रहने दो, जरा एक्स की पावर देखिएगा, यहाँ एन प्लस वन है, यहाँ एन है, डिवाइड में पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, तो ये हो जाएगा एक्स बचेगा। अब लिमिट ऑपरेट कैसे करें, लिमिट इन्फिनिटी रखने का तरीका क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर इनफाइनाइट रख दूंगा तो इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट आ जाएगा। क्या तरीका होता है, हाईएस्ट पावर ऊपर से कॉमन हो जाती है, हाईएस्ट पावर नीचे से कॉमन हो जाती है। क्यों, हम वन अपान एन लाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वन अपान इन्फिनिटी क्या होता है, जीरो। मतलब जो इनफाइनाइट लिमिट दिखाने वाले हैं हम कोशिश करते हैं उनकी लिमिट जीरो कर दें। जैसे कोई भौकाल टाइट कर रहा हो कि जानते नहीं हो डीएम साहब, जानते नहीं हो डीएम साहब, तो सामने वाला क्या कहेगा, वो दिन तो पीएम के साथ मेरा लंच था, ले गड़बड़ हो गया। क्योंकि अगर आपने किसी के सामने लिमिट अपनी इनफाइनाइट दिखाने की कोशिश की तो सामने वाला कुछ ऐसा कहेगा कि आपकी लिमिट जीरो हो जाए। ओशो कहते थे कि कोई आपको सुनता नहीं है, आप बोल रहे हो, वो वेट करता है कि आप चुप हो हम शुरू हो जाए। तो यानी कि हम मैथ भी कहती है कि इन्फिनिट लिमिट जीरो करने की कोशिश करिए, औकात इनकी जीरो कर दो, करते हैं जीरो। देखो limit n tends to infinity, ऊपर से एन कॉमन लेंगे तो बन जाएगा एन स्क्वायर, ये one plus one upon n आएगा, नीचे से एन कॉमन लेंगे इस ब्रैकेट से, इस ब्रैकेट से, ब्रैकेट का है खोले हम तो बाहर एन स्क्वायर, नीचे one plus one upon n, one plus, writing बड़ी घटिया है हमारी, इंटू एक्स आ रहा, ठीक है। इस एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट गया, नोट करिए, फिर रब करें इसको। जब यहाँ लिमिट ऑपरेट करोगे तो देखो वन पॉइंट इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा, ये जीरो ये जीरो, तो यहाँ वन बचेगा, यहाँ वन बचेगा, तो ओवरऑल वैल्यू एक्स बचेगी ना केवल। यानी कि आपने क्या देखा, यू एन प्लस वन ऊपर लिखा है ना हमने, अपान यू एन, लिमिट की वैल्यू क्या आ गई, एक्स आ गई। यानी कि आपने क्या देखा कि सब कुछ किस पर डिपेंड कर रहा है, एक्स पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो यानी कि आप कहेंगे so so if x is less than one, x बोले तो एक्स नहीं लिखते, if U n plus one upon U n limit that is equal to x है, अगर ये लेस देन वन है तो series is convergent, series is convergent, and if x greater than one है then series is divergent, और if x is equal to one है तो टेस्ट फेल्स, टेस्ट क्या हो गया यहां पर, फेल हो गया, ठीक। पहुंचिए। अब आप कहेंगे भाई x is equal to one पे तो टेस्ट फेल हो गया, आप क्या करें उसको, तो वन पे टेस्ट, टेस्ट करेंगे आप, लेकिन वहां पर Ratio Test नहीं लगेगा, इसके लिए एक दूसरा टेस्ट कंपेरिजन टेस्ट लगाया जाएगा, ठीक है। तो कंपेरिजन टेस्ट पहले देख लेते हैं क्या होता है, अभी शायद याद नहीं होगा, बताया था हमने, तो देख लेते हैं, बता देते हैं। देखो कंपेरिजन टेस्ट होता क्या है, कंपेरिजन टेस्ट देखो नाम से लग रहा है कि कहीं पर कंपेरिजन करना है, ठीक है। इसके पहले जो थ्योरम कराई थी उसमें कंपेरिजन टेस्ट हम बता रहे थे, ठीक है। कंपेरिजन टेस्ट कहता है कि मान लेते हैं दो series हैं, if sigma U n and sigma V n are two series, two positive series. कैसी सीरीजेज हैं ये, पॉजिटिव सीरीज है, ठीक है। और U n upon V n if लिखा है, अरे भाई अंग्रेजी में लिखते हैं ऐसे लिख देते हैं, and U n upon V n की वैल्यू अगर निकालें limit n tending to infinity, ये आपकी फाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू आए। कैसी आए, फाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू आए, फाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू आए। पहली कंडीशन है ये कि यूएन और वीएन दो series हैं। अब आप सोच रहे हैं यहाँ तो एक ही series है, वीएन बनानी पड़ती है, ठीक है। अगर यूएन और वीएन दो series हैं, ठीक है, मैं series बोल रहा हूँ, सिग्मा लगा दिया ना हमने, अगर ये नहीं हटाएंगे सिग्मा हटा देंगे तो एंथ टर्म हो जाएगा। तो, तो पहले हम यूएन अपान वीएन निकालेंगे, लिमिट रखेंगे। अगर ये फाइनाइट पॉजिटिव वैल्यू आ गई, पहली कंडीशन है, Then if sigma V N is divergent then sigma U N also divergent, और अगर है sigma V N is convergent then sigma U N is also convergent. यानी पहले ये अगर टेस्ट को ये फॉलो करता है तो अगर वी एन डाइवर्जेंट है तो यू एन भी डाइवर्जेंट होगा, और वी एन कन्वर्जेंट है तो यू एन भी कन्वर्जेंट होगा। अब इसके लिए कन्वर्जेंसी और डाइवर्जेंसी के लिए 99% पी series टेस्ट हम लगाते हैं, जो हाइपर हार्मोनिक टेस्ट हमने बताया ना, पी series टेस्ट से हम चेक करते हैं। तो हम अब आप कहेंगे साहब series तो एक ही आपके पास है, यू एन, वी एन कहाँ से आएगी? वी एन को हमें बनाना पड़ेगा, वी एन को हम बनाएंगे अपने आप, और ऐसे बनाएंगे कि वाह क्या बनाएंगे, अभी बात बना रहे हैं, देखते हैं। तो अब हम बात करेंगे for, for x is equal to one के लिए यू एन क्या आपके पास है, यू एन क्या निकला था, एक्स की पावर एक्स तो वन हो गया, तो यू एन आपका one upon n n plus one होगा। मैं यू एन लिख रहा हूं, मैं जब सिग्मा लगा दूंगा तो बन जाएगी series. सिग्मा को खोलोगे तो फर्स्ट टर्म आएगा, फिर सेकंड आएगा, थर्ड टर्म आएगा। ये पहला ये यू एन है, ये तो U N upon U N plus one आप सॉल्व कर रही हो, यू एन यहाँ स्टार्टिंग में निकाला था ना। अब देखो यहाँ वी एन कैसे निकाला जाता है, वी एन का तरीका देखिए, यू एन दो तरीके के होते हैं, यू एन भी होता है एक series के टर्म में होता है, और अगर यू एन आपको एक इस प्रकार के टर्म में दिया हो तो वी एन निकालने का तरीका देखिए क्या होता है। सबसे हाईएस्ट पावर ऑफ ऊपर की लिख लो और हाईएस्ट पावर ऑफ नीचे की लिख लो। हाईएस्ट डिग्री टर्म जो ऊपर का हो वो लिखो और हाईएस्ट डिग्री टर्म नीचे का लिख दो। ऊपर तो जीरो डिग्री है, यानी एन की पावर जीरो हो गया, यानी ऊपर तो वन हो गया, और नीचे क्या है एन स्क्वायर, तो ये वी एन निकला, ये हमने बना लिया, ठीक है। अब आप कहेंगे इसको तो पहला कंडीशन क्या है, U N one V N निकालो, now U N upon V N निकालो। नाउ ये कब लगा रहे हैं, जब वो टेस्ट फेल हो गया है तब कंपेरिजन टेस्ट से इसको सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। लिमिट लगाएंगे n tending to infinity, limit n tends to infinity, U N की वैल्यू क्या है, देखो one upon n n plus one, और जब अपान में वी एन लिखोगे तो ऊपर जाएगा एन स्क्वायर हो जाएगा। फिर इनफाइनाइट सॉल्व करने का तरीका क्या है, एन स्क्वायर ऊपर नीचे काट लोगे, ऊपर एन स्क्वायर है, नीचे एन कॉमन लोगे ब्रैकेट से तो एन स्क्वायर हो जाएगा, one upon one plus n, limit लगाओगे एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी, ये कैंसिल हो गया। जब आप इनफाइनाइट लिखोगे तो वन अपान इनफाइनाइट जीरो होता है, तो वैल्यू वन आ गई। अब बताओ ये आपकी पॉजिटिव फाइनाइट वैल्यू आ गई, ठीक है। जब पॉजिटिव फाइनाइट वैल्यू आई तो अब हम डाइवर्जेंट कन्वर्जेंट कहने के योग्य हो गए। अगर ये पॉजिटिव का फाइनाइट वैल्यू ना आती तो हम टेस्ट ये नहीं कर सकते थे। कंपेरिजन टेस्ट की पहली कंडीशन है कि ये चीज़ फाइनाइट आनी चाहिए, पॉजिटिव फाइनाइट वैल्यू, ठीक है। पहुंचे यहाँ पर, तो अब हमको देखना पड़ेगा कि जो वी एन है ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो देखिए वी रब करें इसको, अब जरा वी एन को उठाते हैं। देखिए ये एंथ टर्म लिखा है आपने, ठीक है। नाउ सिग्मा वी एन लिख देते हैं, series बन जाएगी ना, यानी sigma one upon n square. कौन सा टेस्ट दिख रहा है आपको यहां पर लगने वाला? P series test. By P series test, by P series test. अब बोले वो बार बार याद रखना पड़ेगा, वो याद ही रखना पड़ेगा, ठीक है। जब भी आपको चाय पी, पी series टेस्ट, पानी पी, पी series टेस्ट, ठीक है। मतलब जहां पी वर्ड आ जाए वहां आप याद रखो, जब पी series टेस्ट भी होता है, नहीं याद रखने का तरीका होता है। जैसे हम लोग कोई पिक्चर देख के आते हैं, नहीं हम नहीं, जब लोग आते हैं तो रा-, बा-, रास्ते में गुनगुनाते रहते हैं ना, तो मेरा दिखता है, सब कुछ झूमते रहते हैं। वैसे जब फिजिक्स पढ़ के जाओ तो झूमते रहो, मैं हाँ, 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 पी series टेस्ट, ऐसा होता है कभी? नहीं होता है ना। अच्छा, by P series test sigma one upon n की पावर पी अगर है तो ये क्या होती है? ये कन्वर्जेंट होती है अगर p की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो, और ये डाइवर्जेंट होती है अगर p की value less or equal to one हो। अब बताओ यहां p क्या है? टू है। Here p is equal to क्या है? That is greater than one, so it is क्या है? अरे कन्वर्जेंट है। ये क्या दिख रहा तुमको? कन्वर्जेंट है, इसलिए ये series कन्वर्जेंट हो गई। तो आपने क्या देखा कि x की वैल्यू जब ग्रेटर देन वन है तब क्या था, लेस देन वन पे क्या था और इक्वल टू वन पे क्या था। ये दो दो टेस्ट कर चुके थे आप, तो वन पे भी क्या आ गई, ये क्या लिख रहा हूं तुम्हारी वजह से, कन्वर्जेंट हो गई। समझ में आ गई बात नहीं आई? ये टेस्ट दिखाना पड़ेगा आपको कि ऐसा होता है, इसलिए यहाँ पर p की वैल्यू चूंकि टू है, इसे अगर कंपेयर हम करें और वो ग्रेटर देन वन होता है, इसलिए series कन्वर्जेंट होगी। <clears throat> देखिए क्वेश्चन दिया है उन्होंने कि एक series है x plus three upon five x square plus fifteen upon seventeen x cube plus so on, ये nth टर्म दिया हुआ है इन्होंने। अब दिया है तो इनके, अब दिया है तो दिया है, ठीक है। इसको आपको इसकी कन्वर्जेंसी या डाइवर्जेंसी, सी मतलब कन्वर्जेंसी, डी कौन पूरी हेडिंग पढ़े, पहले हेडिंग पढ़े, फिर देखिए कन्वर्जेंसी में सी वाई होता है, एस आई होता है, अंग्रेजी देखे, अंग्रेजी अंग्रेज छोड़ गए तो क्या किया जाए। तो इसकी कन्वर्जेंसी टेस्ट करनी है। पहले तो कोई पॉजिटिव टर्म है इसलिए D'Alembert's ratio test लग सकता है। तो यहाँ पर देखिए सोल्यूशन देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे आप बताते जाओ। पहले यू एन ऑलरेडी हमारे पास दिया हुआ है, n square minus one upon n square plus one into x की पावर एन। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद वाला टर्म निकालेंगे, U n plus वन निकालेंगे तो क्या आएगा, एन को क्या लिखेंगे, n plus one, n plus one का whole square minus one upon n plus one का whole square plus one into x की पावर एन प्लस वन, ये लिखेंगे। अब क्या निकालेंगे, बोलते रहो, U N plus one upon U N. Confuse मत होना, अभी हमने जब D'Alembert's बताया था कि उल्टा भी लिखा जाता है, यानी दिस अपान दिस भी होता है, तो दोनों मत याद करना कि आधा सीधा याद किया आधा उल्टा याद किया, पता चला वहां अक्कड़ बकड़ खेल रहे हैं कि ग्रेटर लगाएं कि लेस लगाएं। इसलिए हम दोनों बातें बताना नहीं चाहते थे, बताया इसलिए कहीं बुक्स में लिखा हो, बाद में कहें देखिए इतना चूतिया बना गया नास नास काटा ऐस पढ़ावत है <laughs> एक अब दिमागों न रहे। नहीं, कभी कभी कुछ लोग कहते हैं। नाउ क्या लिखेंगे, U N plus one upon U N, limit
तो अभी इसी में घूम रहे प्लस लिख पहले वो वाला देखेंगे।
बड़ा पहले लिखेंगे, पहले बड़े को सम्मान देंगे भाई, क-, कहीं कोई आएगा तो पहले फूफा देखे जाएंगे, फूफा जी, अब वो नीचे वाले तो बाद में सब इधर होते, ठीक है। तो आप ये लिखते हैं, देखो तो सावधान, एन प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस वन, ये न्यूमरेटर है यू एन प्लस वन का, जरा खतरनाक टाइप का है, देखे रहिएगा, अपान एन प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, एक्स की पावर एन प्लस वन। अब देखिए अपान में यू एन को आना है तो अपान में क्या आएगा, एन स्क्वायर माइनस वन और एक्स की पावर एन नीचे आ जाएगा और, और सब ऊपर चले जाएंगे एन स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। अब एक्स को तो अकेला कर दो। अब देखो इसका होल, इसमें लिमिट लगी हुई है, लिमिट का मतलब केवल लिमिट लिख रहे हैं हम, आप चाहो तो केवल लिमिट भी लिख सकते हो। इसको खोल दो, n square plus one plus two n minus one एक ब्रैकेट में, दूसरा ब्रैकेट है एन स्क्वायर प्लस वन अपान, यहाँ खोलेंगे तो आएगा n square plus one plus two n plus one एक ब्रैकेट में। अब ये ना पूछना कहाँ से आ रहा है, ये एक्स की पावर सॉल्व करोगे तो ऊपर एक्स बचेगा। कुल मिलाकर के अभी केवल सब कुछ एक्स पे ही डिपेंड हो जाएगा, ठीक है। ये यूएन याद रखिएगा, ये आपका जब एक्स वन लिखेंगे तो ये टर्म आएगा, ठीक है। इसको हम रब कर रहे हैं, नोट कर लिया। अब देखिए लिमिट रखने का तरीका देखिए, यहाँ ऊपर लिख रहे हैं हम लिमिट। देखो ये वन से वन कट गया। अब क्या करेंगे, हाईएस्ट डिग्री टर्म न्यूमरेटर से कॉमन लेंगे। सावधान, इस ब्रैकेट से एन, एन स्क्वायर कॉमन है, इस ब्रैकेट से एन स्क्वायर कॉमन है, तो बाहर क्या बन जाएगा, एन टू पावर फोर। इस ब्रैकेट में क्या बचेगा, one plus two upon n, इसमें क्या बचेगा, one plus one upon n square. यहाँ देखिए इस ब्रैकेट से एन स्क्वायर कॉमन है, इस ब्रैकेट से एन स्क्वायर कॉमन है, बाहर आएगा एन की पावर फोर। ये ध्यान रखिए one plus one two two लिखा हुआ है, तो ये क्या बचेगा, one plus two upon n plus two upon n square, और यहाँ बचेगा one minus one upon n square into x. अब जरा लिमिट ऑपरेट कर दीजिए, एन पावर फोर कैंसिल कर दीजिएगा, देखिए ये कैंसिल हो गया। जब लिमिट ऑपरेट करोगे तो ये भाई साहब जीरो, ये भाई साहब जीरो, ये बहन जी जीरो, ये बहन जी जीरो, ये बहन जी जीरो, ये क्या बचेगा, वन बचेगा ना, तो यानी केवल आ गया वन, यानी वैल्यू क्या आ गई, limit U N plus one upon U N की वैल्यू क्या आ गई, एक्स। यानी सब कुछ किस पर डिपेंड कर गया, एक्स पर डिपेंड कर गया। कंडीशन क्या होती है, if x is, if x is less than one तो क्या हो जाएगा ये, the series is convergent, and if x is greater than one then series is divergent, और if x is equal to one, x बोले तो ये हम बोल रहे हैं ना, देन टेस्ट फेल्स। बोले वो भाषा याद है, पहले कन्वर्जेंट फिर डाइवर्जेंट, टेस्ट फेल्स। तो अब जब टेस्ट फेल है इसका मतलब ये वाला टेस्ट फेल है, इस वाले टेस्ट से टेस्टिंग नहीं कर सकते। जैसे होता नहीं कि एग्जाम में होता है कि जब आप केमिस्ट्री में टेस्ट करते हैं तो कहें टेस्ट फेल्स, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई केमिकल है नहीं, वो केमिकल है लेकिन उस टेस्टिंग के बजाय कोई और उसमें केमिकल डालना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके लिए हम करने जा रहे हैं, नोट करिए। तो for x is equal to one पे हम करने जा रहे हैं। यू एन क्या लिखा हुआ है, n square minus one upon n square plus one. अब जरा समझिएगा, सावधान, यहां पर ऊपर की डिग्री क्या है, टू, नीचे की डिग्री क्या है, टू, वन हो गया ना, एक्स की पावर तो एक्स वन हो गया। अब यहां डिग्री दोनों की सेम है, तो यहां पर V N is not possible, V N is not possible, यहां वी एन पॉसिबल नहीं है, ठीक है, इसलिए यहां पर एक कोई टेस्ट नहीं लगेगा, यानी कि आपकी इस पर टेस्टिंग नहीं होगी, ठीक, नोट करिए। तो अब यानी कि ये वी एन कंपेरिजन टेस्ट तो नहीं हो पाया, अब कोई टेस्ट और बताया गया आपको, कोई टेस्ट और बताया गया, एक थ्योरम बताई गई थी, एक थ्योरम आपने इसके पहले प्रूफ की है, कन्वर्जेंसी की एक थ्योरम थी कि इसमें सिग्मा यू एन निकालेंगे, याद करिए उसमें था U one, U two, U three, अगर याद करिए तो इसके पहले वाले क्लास में पढ़ाया है। इसमें हम यू एन को लिमिट लिखेंगे, अगर ये रखने के बाद वैल्यू जीरो आती है तो कन्वर्जेंट है, और नहीं आती है कुछ और आता है तो वो डाइवर्जेंट है, ठीक है। भाई कुछ तो है ये series, या तो कन्वर्जेंट है डाइवर्जेंट, ऐसा थोड़ी है भाई। series या तो एक पॉइंट पे जाके मिल जाएगी, अब जब, जब वी एन से नहीं हो रहा है, वन पे हम टेस्टिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो करें क्या हम, तो हम, हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर अपनी ये जो थ्योरम थी वो लगाते हैं, वी एन तो हम पॉसिबल नहीं कर पा रहे हैं, तो हम जरा लिमिट रखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर लिमिट रख के देख लेते हैं, limit n tending to infinity, यहाँ लिमिट लगाते हैं, इसको सॉल्व को लिमिट कैसे सॉल्व होगी, इन्फिनिटी लिखनी है ना, तो लिमिट यहाँ पर one minus one upon n square upon one plus one upon n square होगा, इसके लिए वन आ गई, ठीक है, यानी ग्रेटर देन जीरो है ये। तो आपकी थ्योरम क्या कहती है कि अगर कोई series u one plus u two up to u n, अगर limit u n tends u n की वैल्यू जीरो आती है तो कन्वर्जेंट होती है, और नहीं आती तो वो डाइवर्जेंट होती है, यानी series कैसी हो गई, डाइवर्जेंट हो गई, यानी वन पे आपकी डाइवर्जेंस है। अगर वी एन पॉसिबल होता तो हम यहाँ पर वी एन से को निकालते, फिर पी series टेस्ट लगाने की कोशिश करते, देखते कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है। तो ये D'Alembert's ratio test, या जिसको सिंपली सस्ते में Ratio Test कहते हैं, नाइन्टी परसेंट रेशियो लिख करके आता है, लेकिन D'Alembert's भी आता है, और ये भी नाइन्टी में ही शामिल है, मतलब D'Alembert's भी लिख के देते हैं, तो ये नॉन पर्सनालिटी है, ठीक है। जैसे वहाँ पर हाइपर होनिक, हाइप, हाइप, क्या था, हाइपर हार्मोनिक, वो नॉन पर्सनालिटी नहीं है, वो कभी-कभी वाले हैं, लेकिन ये नाम लिख करके आता है, और नहीं आएगा तो ये आपको पहचानना पड़ेगा कि आप इसको किस मेथड से लगाएं, ठीक। तो ये आपके क्वेश्चन हुए Ratio Test के।